नायरा राहूल के साथ साथी करने के लिए बहुत इकसाइटेट थी और आज राहूल अपनी मा मधुआला के साथ उसे देखने आने वाला है। थोरी ही देर बाद राहूल और मधुआला नायरा को देखने के लिए आ गए। नायरा की मा सुमन राहूल के साथ आई औरत को दे सम्धन जी है इन्हें देखकर तो नहीं कह सकते कि इतने बड़े बेटे की और क्या है न सम्धन जी मुझे मेंटनेस में रहने की आदत है इसलिए मैं इतनी फिट और यंग लगती हूँ ये ये अच्छी बात है मैं नायरा को बुलाती हूँ नायरा जूस लेकर बाहर आती है म सम्धन जी में एक आदमी पर द्रकों क किया रहे है इतनी मिमन मधवालाघ आ हैरान होकर करती है लुद otah यहाँ पर कैसे अप इने जानती है संब्धन जी यह हमारे यहां ओर ehkä अले वा नियु मैं यहां बोलू चद अंकल अब यहाँ क्यों आया है यह मेरे हुनेवाला तुम्हारी पेदा जी मेरे गोध अच्छे दोस्ते उनके जाने के बाद तुम्हारी मां का ख्याल रखने के लिए कहा था और आज तुम अपनी साधी की बात करने आयो तो मैं एक बात की कमी पूरी करने आया हूँ और चड़ जी आप हमारे बारे में कितना सोचते हैं आईए आईए चड़ जी सोपे पर बैठ जाते हैं चड़ जी मुझे आपसे कुछ बात कहनी है साइड में चलिए जरा मधुआला और चड़ जी की बाते सुमन सुन लेती है और वो अपनी बेटी नायरा के पास ज़ा और कहती है नायरा मुझे लगता है मधुआला जी और चड़ जी एक दूसरे को पसंद करते हैं और तुम चारों की साधी एक ही मंदव पर करा दी जाए मुझे एक बार सासुमास इस बारे में बात कर लेनी चाहिए थोड़ी देर बाद नायरा मधुआला और चड़ जी से उनकी साधी की बात कर लेते हैं और उनकी साधी के लिए सभी को मना लेते हैं कुसी कुसी वे साधी की तैयारी में लग जाते हैं और उनकी साधी अच्छे से संपर्ण हो जाती है आरे वीडियो को लाइक, सेर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आप तक पहुंचती रहे